हेलो दोस्तों, hindiaudiobookknowllege में आपका स्वागत है। तो बात करते हैं पुस्तक aapkeavchetanmannkishaktiseaage। इस पुस्तक के पांचवें अध्याय आपके अवचेतन की chamatkarishakti. अगर इसके पहले के चार अध्याय आपने नहीं सुने तो भी सुन लें, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। आपके अवचेतन की chamatkarishakti. आपका अवचेतन असीमित शक्ति रखता है। यह आपको प्रेरित करता है, निर्देशित करता है। यह स्मृति रूपी गोदाम के द्वारा आपके नाम, जीवन से जुड़े तथ्यों और दृश्यों का पता करता है। आपका अवचेतन मन आपके हृदय की धड़कन को शुरू करता है, रक्त के संरक्षण को नियंत्रित करता है, आपके शरीर में पाचन, अवशोषण और उत्सर्जन की प्रक्रिया को नियमित करता है। जब आप रोटी का एक टुकड़ा खाते हो तो आपका अवचेतन मन उसे रक्त के रूप में आपके शरीर के ऊतकों, मांसपेशियों, रक्त और हड्डियों में संचारित करता है। यह प्रक्रिया किस तरह होती है, इसका वास्तविक ज्ञान दुनिया के सबसे बुद्धिमान व्यक्ति जो दुनिया को चलाता है उसको भी नहीं है। आपका अवचेतन मन आपके शरीर की समस्त आवश्यक प्रक्रियाओं को नियंत्रित करता है और आपके हर प्रश्न का उत्तर जानता है। आपका अवचेतन मन कभी भी सोता नहीं है, कभी भी आराम नहीं करता। यह हमेशा अपने काम पर हाजिर रहता है। आप स्वयं अवचेतन मन की इस चमत्कारिक शक्ति का अनुभव कर सकते हैं। हर रात सोने से पहले अपने अवचेतन मन को कहें कि आप किसी खास वस्तु को प्राप्त करना चाहते हैं। आपको जानकर प्रसन्नता होगी कि ऐसा करते ही आपके अंदर की सारी ताकत पुनर्जीवित हो जाती है और उस लक्ष्य की प्राप्ति में जुट जाती है। इस तरह से अवचेतन मन के पास वह शक्ति और ज्ञान है जो आपको उस शक्ति के करीब ले जा सकता है जो दुनिया को चलाती है, ग्रहों की चाल को नियंत्रित करती है और सूरज के चमकने का कारण बनती है। आपका चेतन मन आपके आदर्श, आकांक्षाओं और परोपकार के आग्रह का स्रोत है। अवचेतन मन की शक्ति द्वारा ही शेक्सपियर जैसे साधारण व्यक्ति ने उन असाधारण सत्यों को दुनिया के सामने लाया जो सामान्य आदमी की नजरों से छिपे हुए थे।
निम्न संदेह यह अवचेतन मन की शक्ति का ही परिणाम था कि ग्रीक मूर्तिकार फिल्डिया ने संगमरमर और कांसे से बनी मूर्तियों में सुंदरता, क्रम, सममित और अनुपात का अद्भुत समन्वय किया। इसी अवचेतन की शक्ति ने इटली के कलाकार राफेल को मेडोना जैसी कलाकृति बनाने में मदद की और बीथोवन सुंदर धुनें तैयार कर सका। आपका अवचेतन मन आपके जीवन की खुली किताब है। आप अपने अवचेतन मन पर जो भी विचार, धारणाएँ, सिद्धांत, नियम लिखते, उकेरते या उभारते हैं, उन्हें आप अपने लक्ष्य के रूप में स्थापित करते हैं और आपका अवचेतन मन उन्हें पूरा करने के लिए वैसी परिस्थिति, वातावरण और घटनाएँ सृजित करता है। आप जो कुछ भी अंदर लिखोगे, बाहर भी वही अनुभव करोगे। आपके जीवन के दो पहलू होते हैं, दृश्य और अदृश्य, व्यक्तिपरक और समष्टिपरक, विचार और उसकी प्रतिक्रिया। आपके विचार आपके मस्तिष्क द्वारा ग्रहण किए जाते हैं, जो कि आपके चेतन तार्किक मन का हिस्सा है। जब आपका चेतन मन किसी विचार को पूरी तरह स्वीकार कर लेता है तो उसे मस्तिष्क के स्नायु गुच्छ में भेजा जाता है। वहाँ यह अव्यवस्थित हो जाता है और आपके अनुभवों के रूप में आपके सामने आता है। आपका चेतन मन किसी तरह का तर्क नहीं कर सकता। आप जो भी विचार इस पर उकेरते हो, यह उसी के अनुरूप काम करता है। यह आपके चेतन मन का निर्णय अंतिम मानता है। इसीलिए कहा जा रहा है कि आप हमेशा अपने जीवन की किताब लिख रहे हैं, क्योंकि आपके विचार आपके अनुभव बनते जा रहे हैं। अमेरिका के प्रसिद्ध निबंधकार रॉल्फ वाल्डो इमर्सन कहते हैं, मनुष्य अपने बारे में सारा दिन जैसा सोचता है, वह वैसा ही बन जाता है। अवचेतन मन पर जो भी लिखा जाता है, वह बाहर अभिव्यक्त होता है। अमेरिकी मनोवैज्ञानिक विलियम जेम्स ने कहा है कि आपके अवचेतन मन में दुनिया को हिलाने की शक्ति है। आपके अवचेतन में असीमित बुद्धिमत्ता और अपार शक्ति है। इसे छिपे हुए ऊर्जा स्रोतों से शक्ति मिलती है और इसे जीवन का नियम कहा जाता है। आप अपने अवचेतन मन पर जो भी लिखते हो, वह इसे सच बनाने के लिए धरती आकाश को हिला सकता है। अतः आपको चेतन मन पर सही धारणाओं और रचनात्मक विचारों को ही उकेरना चाहिए।
आज दुनिया में इतनी अशांति और दुखों का एक ही कारण है कि लोग अपने चेतन मन और अवचेतन मन के बीच के संवाद को नहीं समझते। जब ये दोनों मन दो सिद्धांतों के रूप में आपसी सहमति, एकता, शांति और समन्वय के साथ एक दूसरे से मिलकर काम करते हैं तो हमारे जीवन में स्वास्थ्य, सुख, आनंद और शांति लाते हैं। जब चेतन और अवचेतन मन एक दूसरे के साथ समन्वय और शांति से काम करते हैं तो किसी प्रकार की तकलीफ या कलह की संभावना नहीं रहती। आपके अवचेतन मन पर जो भी लिखा जाता है वह अंतरिक्ष के पर्दे पर अभिव्यक्त होता है। यही सच्चाई मोजेस, अल्लाह, ईसा, बुद्ध, जोरोआस्टर, लाओत्जू और सभी संतों ने युगों युगों से कही है। आप जो भी सत्य के रूप में अनुभव करेंगे वह आपके सामने परिस्थिति, अनुभव और घटना के रूप में आएगा। गति और भावनाओं का संतुलन होना जरूरी है। यह जीवन का महान नियम है। प्रकृति के हर काम में क्रिया प्रतिक्रिया का, आराम और काम का सिद्धांत लागू होता है। यदि इन दोनों में संतुलन स्थापित रह सके तो जीवन सुख व सामंजस्य से भरपूर रहता है। आपके जीवन में इन सिद्धांतों का लयात्मक और सुसंगत संतुलन बना रहना जरूरी है। प्रवेश और निर्गम दोनों ही बराबर होना चाहिए। प्रभाव और अभिव्यक्ति समान होनी चाहिए। आपकी निराशा का कारण अपूर्ण इच्छाएं हैं और अतृप्त इच्छाएं निराशा पैदा करती हैं। आप अपने बारे में क्या विचार करते हैं, आपका हर हिस्सा उन विचारों को अभिव्यक्त करता है। आपकी जीवन शक्ति, शरीर, आर्थिक स्थिति, मित्र और सामाजिक स्तर उन विचारों को संपूर्णता से अभिव्यक्त करते हैं जो आप अपने बारे में रखते हैं। आपके अवचेतन मन पर क्या उकेरा गया है और जीवन के हर पड़ाव पर क्या अभिव्यक्त हो रहा है, यह इसका श्रेष्ठ उदाहरण है। हम स्वयं को नकारात्मक विचारों से आच्छादित कर लेते हैं और उन्हें बढ़ावा भी देते हैं। कितनी ही बार आप गुस्सा होकर, डर कर, ईर्ष्या करके और प्रतिशोध भावना से ग्रस्त होकर अपने आप को कितनी हानि पहुंचाते हैं। ये भावनाएं जहर के समान होती हैं जो आपके अवचेतन मन में प्रवेश करती हैं। आपने इस नकारात्मकता के साथ जन्म नहीं लिया था। अपने अवचेतन मन को जीवनदायी विचारों से भर लें तो आपके मन के सारे नकारात्मक पैटर्न समाप्त हो जाएंगे।
जब आप इसका सतत अभ्यास करेंगे तो आपका भूतकाल अवचेतन द्वारा पूरी तरह से भुला दिया जाएगा, याद नहीं रखा जाएगा। अवचेतन मन किस तरह हमारे शरीर के सारे कामों को नियंत्रित करता है। जब आप जागृत अवस्था में होते हो या गहरी नींद सोते रहते हो, आपका अवचेतन मन हर समय आराम से, शांति से काम करते हुए चेतन मन की सहायता के बिना आपके शरीर के महत्वपूर्ण कामों को नियंत्रित करता रहता है। उदाहरण के लिए, जब आप सोते रहते हो तब भी आपका दिल धड़कता रहता है, फेफड़े श्वास निश्वास का काम करते रहते हैं, जिससे रक्त ताजी वायु को अवशोषित करता है और आपके जागने पर भी यह काम उसी गति से चलता रहता है। आपका अवचेतन मन आपके पाचन और ग्रंथियों के स्राव के साथ-साथ शरीर की अन्य रहस्यमयी क्रियाओं को भी नियंत्रित करता है। आपके शरीर पर स्थित बाल भी आपके जागृत या सुसुप्त अवस्था में होने पर भी बढ़ते रहते हैं। वैज्ञानिकों के अनुसार जागृत अवस्था की बजाय हम जब नींद में होते हैं तो त्वचा से अधिक पसीना निकलता है। आपकी आंखें, कान, नाक आदि सभी इंद्रियां सोते समय भी काम करती रहती हैं। कई वैज्ञानिकों के उनके जटिल प्रश्नों या समस्याओं के उत्तर तब मिले हैं जब वे गहरी नींद में थे और उन्हें दिखे किसी सपने में उसके सवाल का जवाब छिपा था। इस बारे में हम अध्याय तेरह में विस्तार से चर्चा करेंगे। लेखक नॉर्मन डोइज एमडी अपनी New York Times best seller पुस्तक the brain that changes itself में लिखते हैं कि मस्तिष्क पर हुए हाल ही के शोध और लिए गए स्कैन से पता चलता है कि हम जब निद्रा अवस्था में होते हैं तो हमारे मस्तिष्क का भावनाओं, लैंगिक व्यवहार और उग्र व्यवहार के लिए उत्तरदायी हिस्सा अधिक सक्रिय रहता है। इसकी तुलना में प्रीफ्रंटल वाला हिस्सा जो कि हमारी भावनाओं और वृत्तियों को बाधित करता है, वह कम सक्रिय होता है। इस स्थिति में जब अवरोध कम सक्रिय और वृत्तियां अधिक सक्रिय होते हैं तो नींद में आने वाले सपनों में जागरूकता और वास्तविकता की अधिकता होगी। शोध यह भी बताते हैं कि नींद हमारे मस्तिष्क में स्नायु तंत्रीय परिवर्तन करती है, जिसके द्वारा हमारे सीखे गए कौशल और स्मृति मजबूत होती हैं। यदि दिन में हम कोई कौशल सीखते हैं और रात में सोते समय उस दिन सीखी गई बातों को ध्यान में रखते हुए सोते हैं तो दूसरे दिन हमारा प्रदर्शन और बेहतर हो जाता है।
किसी समस्या को साथ लेकर सोना अक्सर जागने पर उस समस्या के हल के रूप में सामने आता है। अक्सर आपका चेतन मन आपके हृदय, फेफड़े, आमाशय आदि की सामान्य गति से चिंता, भय, परेशानी और दुख के साथ संवाद करता है। ये विचार आपके अवचेतन मन के लयात्मक कार्य की प्रक्रिया को असंतुलित करते हैं। जब मानसिक अवस्था का एहसास हो रहा हो, उस समय सबसे अच्छा उपाय होता है बातों को थोड़ी देर के लिए भूलना, शांत रहना और अपने विचारों को स्थिर करने का प्रयास करना। अपने अवचेतन मन से संवाद करते हुए उसे कहें कि उसे अपनी शांति, लय और संतुलन को कायम रखना है। आप थोड़ी ही देर में अपने आप को सहज होता महसूस करेंगे और आपके शरीर की प्रक्रिया भी सामान्य हो जाएगी। यह याद रखें कि अवचेतन मन से संवाद करते समय पूर्ण अधिकार और दृढ़ विश्वास से बात करें। आपका अवचेतन मन आपकी बात को जरूर मानेगा। आपका अवचेतन मन आपको स्वस्थ रखने और आपके जीवन को सुखी बनाने के लिए प्रतिबद्ध है। यह आपको अपने बच्चों से प्रेम करने की प्रेरणा देता है, जो जीवन को सुखी बनाने का ही प्रयास है। मान लें आपने गलती से खराब खाना खा लिया तो आपका अवचेतन मन उसे बाहर निकालने में आपकी मदद करेगा। यदि आप अनजाने में विष का सेवन कर लेते हो तो आपके अवचेतन मन की शक्ति इसके असर को उदासीन करने के लिए तत्पर हो जाएगी। यदि आपको इस chamatkarishakti पर विश्वास हो गया तो आप निश्चित रूप से स्वास्थ्य का लाभ उठा सकेंगे। अपने अवचेतन मन की ओर पूर्ण स्वास्थ्य का विचार कैसे प्रेषित करें, यानी कैसे भेजें। अपने अवचेतन मन को पूर्ण स्वास्थ्य का संदेश भेजने का सबसे बेहतर तरीका है वैज्ञानिक या अनुशासित कल्पना करना। मैंने एक लकवे से पीड़ित व्यक्ति को अपने मन में ऐसा स्पष्ट चित्र बनाने को कहा जिसमें वह अपने दफ्तर में चल फिर रहा है, टेबल को छू रहा है, टेलीफोन पर बात कर रहा है और वे सारे काम कर रहा है जो वह करता यदि वह स्वस्थ होता। मैंने उसे बताया कि यह विचार और पूर्ण स्वास्थ्य का मानसिक चित्र उसके अवचेतन मन द्वारा स्वीकार किया जाएगा। उसने मेरे कहे अनुसार काम किया और वास्तव में यह महसूस करना शुरू किया कि वह दफ्तर में है। वह जानता था कि वह अपने अवचेतन मन को ऐसा विचार दे रहा है जिस पर वह काम करना शुरू करेगा।
उसका अवचेतन मन वह स्थान था जहाँ पूर्ण स्वास्थ्य का चित्र उकेरा जा रहा था। मानसिक चित्र और विचार प्रेषण के कई हफ्तों के सतत अभ्यास के बाद एक दिन एक योजना के तहत उसकी पत्नी और नर्स कमरे से बाहर थे और टेलीफोन ने सतत बजना शुरू किया। टेलीफोन उस व्यक्ति के बिस्तर से 12 फुट की दूरी पर था, मगर उसने किसी तरह उठकर उसका उत्तर दिया। उस घंटे में वह ठीक हो गया। उसके अवचेतन मन की उपचार शक्ति ने उसके मानसिक चित्र के अनुसार प्रतिक्रिया दी और उपचार शुरू हो गया। उस व्यक्ति के दिमाग में कुछ अवरोध था जिसकी वजह से निर्देश पांवों तक नहीं पहुँच पाते थे और वह कहता था कि वह चल नहीं सकता। जैसे ही उसने अपना ध्यान उस अवरोध पर केंद्रित किया और मानसिक चित्र बनाना शुरू किया, उपचार शक्ति उसके अनुसार काम करने लगी और उसे चलने योग्य बना दिया। ध्यान रखने योग्य बिंदु। पहला है, आपका अवचेतन मन शरीर की सभी महत्वपूर्ण क्रियाओं को नियंत्रित करता है और आपकी हर परेशानी का हल जानता है। दूसरा, सोने से पहले अपने अवचेतन मन को अपनी किसी इच्छा के बारे में बताना शुरू करें और इसकी chamatkarishakti को उस इच्छा की पूर्ति के लिए काम करता देखें। तीसरा है, आप अपने अवचेतन मन पर जो कुछ भी उकेरते हो उसका प्रभाव अंतरिक्ष के पर्दे पर आपकी परिस्थिति, अनुभव और घटनाओं के रूप में सामने आता है। इसीलिए आपको अपने चेतन मन में चल रहे हर विचार और कल्पना को जांचना चाहिए। चौथा है, क्रिया प्रतिक्रिया का नियम सार्वभौमिक है। आपका विचार क्रिया है और उन विचारों पर आपके अवचेतन मन द्वारा किया गया काम प्रतिक्रिया है। अपने विचारों को परखें। पांचवा है, जीवन में सारी निराशा इच्छाओं के पूरा ना होने के कारण होती है। यदि आपका ध्यान रुकावटों, देरी और कठिनाइयों पर ही केंद्रित रहता है तो आपका अवचेतन मन आपके ध्यान का अनुसरण करते हुए आपके रास्ते बंद करता चलेगा। छठा है, जीवन का सिद्धांत आप में लय और सुसंगति से प्रवाहित होगा यदि आप सचेत रहकर लगातार कहते हैं, मैं जानता हूँ कि मेरे अवचेतन मन ने मुझे जो इच्छा दी है वह मेरे माध्यम से उसे पूरा भी करवाएगा।
सातवां है, आप चिंता, डर आदि भावनाओं को मन में लाकर अपने हृदय, फेफड़ों आदि की सामान्य क्रिया विधि में रुकावट डालते हैं। अपने अवचेतन को शांति, स्वास्थ्य और सामंजस्य के विचारों से पोषित करें। आपके शरीर की सारी क्रियाएं सामान्य हो जाएंगी। आठवां है, अपने चेतन मन को सर्वश्रेष्ठ पाने के विचारों में लगाएं। आपका अवचेतन मन किसी आज्ञाकारी सेवक की तरह आपकी इच्छा का प्रतिफल देगा। नौवां है, कल्पना में अपनी परेशानी का सुखद समाधान होते देखें, प्राप्ति के आनंद को महसूस करें। आप जो भी कल्पना और अनुभव करेंगे, आपका अवचेतन मन उसे स्वीकार करेगा और उसे वास्तविकता में लाएगा। दोस्तों, इसी के साथ ये वीडियो समाप्त करते हैं। यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो पहले चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और जानकारी अच्छी लगी तो दोस्तों में, प्रियजनों में, रिश्तेदारों में शेयर करें। कमेंट करें जो भी आपका दिल चाहता हो। मिलते हैं आपसे इस पुस्तक के छठे अध्याय, जो कि है आदतों के प्रतिमान, यानी पहले हम आदतें बनाते हैं, फिर आदतें हमें बनाती हैं। मैं धन्यवाद। ध्यान रखें अपना और अपनों का।